नमस्कार दोस्तों, देखिए साथियों, आज का अपना टॉपिक है अधिगम संबंधी कठिनाइयां। अधिगम वाला पार्ट अपना जारी है साथियों। इसके बाद में चिंतन और अभिप्रेरणा। साथियों, जब आप टॉपिक को पढ़ते हैं या हमारा वीडियो देखते हैं, उस समय मैं गारंटी देता हूं साथियों कि आपके अच्छे से समझ में आता है। बहुत से विद्यार्थी ये कमेंट भी करते हैं कि सर एक बार तो याद ही हो जाता है, लेकिन फिर धीरे धीरे आगे वाले टॉपिक देखते हैं तो पीछे का गायब होता चला जाता है। तो ये समस्या साथियों सभी विद्यार्थियों के साथ में आती है। कोई भी ऐसा अकेला विद्यार्थी नहीं है जो भूलने की बीमारी से ग्रसित हो, ये सभी के साथ में होता है। फिर आवश्यकता क्या पड़ती है साथियों, यहाँ पर आवश्यकता यही पड़ती है कि आप लगातार उन वीडियो को जो देखे हुए हैं उनको दोबारा से देखें, या आपने शॉर्ट नोट बना रखे हैं उनको देखते रहें। बार बार शुरुआत में जब लर्न करते हैं, सीखते हैं किसी चीज़ को, तो निश्चित ही जोर आता है और धीरे धीरे फिर आपके द्वारा अच्छे से दिमाग में फीड हो जाता है, तो फिर निकलने की संभावना बहुत ही कम रहती है। तो इसलिए आपको मेहनत ज़्यादा करने की आवश्यकता है। बाकी याद रहेंगे साथियों, जब भी आप एग्जाम में बैठेंगे तो मेरे द्वारा ये उच्चारित शब्द आपके दिमाग में फटाक से आ जाएंगे। तो निश्चिंत रहें, ऐसी कोई बात नहीं है। आपका ध्यान उस वीडियो पर ही रहना चाहिए जिसको हम पढ़ रहे हैं। ये ना सोचें कभी भी कि मैं तो पीछे वाला भूल गया। भूलते नहीं हैं। वो क्या होता है, जैसे ये आपका माइंड है साथियों, बहुत बड़ा इसके अंदर स्पेस रहता है, मेमोरी रहती है। वो बस होता क्या है, साइड में हो जाता है आपका जो याद किया हुआ है। और ज्यों ही आप पेपर देने बैठते हैं तो पढ़ा हुआ है पहले का, जैसे अधिगम अक्षमता नाम है, यानी उसमें सीखने की जो कैपेसिटी है वो कम होती है, अक्षमता। तो ये फटाक से आपके यहाँ से फिर दिमाग के उच्च स्तर में आ जाएगा, एकदम सामने आपके आ जाएगा निकल करके। तो ये मेमोरी में इधर उधर बैठा रहता है, बाकी ये नहीं कि गायब भी हो गया पूर्णतः, ऐसा नहीं होता है। तो आप लगातार इनका अभ्यास करते रहें। आज का टॉपिक बहुत ही शानदार है और एग्जाम में सौ प्रतिशत गारंटेड साथियों, इसमें से हर बार एग्जाम में प्रश्न आया है और आगे भी आएगा। तो अच्छे से इसको देखें जब आप फ्री हों। अधिगम संबंधी कठिनाइयां, difficulty related to learning, learning disorder, ये टॉपिक है साथियों।
यानी जब आप सीखते हैं तो सीखने के समय में बहुत सारी कठिनाइयों का आपको सामना करना पड़ता है। अधिगम अक्षमता पद का सर्वप्रथम प्रयोग किया गया उन्नीस सौ तिरसठ में। किसने किया? सैमुअल क्रिक द्वारा दिया गया। इनका नाम psychology में बहुत ही कम आया है, तो अच्छे से याद रहेगा ये। उन्नीस सौ तिरसठ में दिया कौन सा ये शब्द, किसने दिया? सैमुअल क्रिक ने। कई बार क्या है साथियों, बालकों में अनेक प्रकार की समस्याएं देखी जाती हैं जिसके कारण बालकों को अधिगम में कठिनाई, कठिनाई उत्पन्न होती है। ऐसी कुछ समस्याएं निम्नलिखित हैं। अब ये याद करने योग्य हैं साथियों, आपको अच्छे से इनको ध्यान में रखना ही होगा। इन्हीं में से प्रश्न आता है। लिखने संबंधी समस्या, उसको कहते हैं साथियों डिसग्राफिया। जैसे बी को डी लिख दिया, सिक्स को नाइन लिख दिया, तो इसको क्या कहते हैं? डिसग्राफिया। अब ध्यान में कैसे रखेंगे देखिए, जैसे साथियों आप कोई ग्राफ बनाते हैं, ग्राफ बनाते हैं तो उसमें क्या करते हैं आप, लिखते हैं। जैसे इधर समय लिख दिया, इधर दूरी लिख दी, इधर जीरो लिख दिया, और इस प्रकार से लाइनों को आपने खींचा, यानी क्या किया आपने, लिखा। ये देखें यहाँ पर ग्राफ शब्द है डिसग्राफिया, तो इससे आप इसको समझ सकते हैं। बाकी ये भी ध्यान में रखें, बी को डी लिखता हुए लिखने में समस्या आ रही है, लिखने संबंधी समस्या यानी डिसग्राफिया। दूसरा है आपका पढ़ने संबंधी समस्या। आपको तो आप पढ़ता है, बट को पुट पढ़ता है, इसको कहते हैं डिसलेक्सिया। अब सर इसको नाम याद कैसे रखें, इनको एक से ही नाम दे रखें। देखिए लेक, डिसलेक, लेक्सिया, लेक का मतलब होता है झील, और आजकल की नई फिल्मों में तो पता नहीं, लेकिन पुरानी फिल्मों में साथियों झील के किनारे या झील के आसपास जो हीरो हीरोइन होते थे वो क्या करते थे, संगीत यानी, अ, गीत डांस ये किया करते थे पुरानी फिल्मों में। तो इससे याद रखें डिसलेक्सिया यानी लेक, झील के किनारे, अ, क्या कर रहा है, गा रहा है, पढ़ने संबंधी, पढ़ने संबंधी समस्या इसमें देखने को मिलती हैं। कोई जो विद्यार्थी हैं वो लड़का है उसको लकड़ा पढ़ते हैं, लकड़ा, और लड़की को लकड़ी पढ़ते हैं। तो इस प्रकार की समस्या ये पढ़ने संबंधी समस्या है साथियों, सही प्रकार से नहीं पढ़ पाते हैं, डिसलेक्सिया, याद रखें इसको। दो हो गए आपके। अब है साथियों एक डिस्प्रेक्सिया। इसमें क्या है, बोलने, चलने, पढ़ने, लिखने, ये सारी समस्याएं इसी में देखने को मिलती हैं। गतिक कौशल भी बोलते हैं इसको, गतिक कौशल में निर्योग्यता, मोटर स्किल। अब याद कैसे रखें इसको सर, इसमें तो सारे ही आ गए, तो इसको ध्यान रखेंगे। देखिए ये ट्रिक सिर्फ ध्यान में रखने के लिए है साथियों।
जब भी साथियों आप खेत में स्प्रे करते हैं, स्प्रे, ये देखिए नाम है स्प्रे, तो पूरे खेत में करते हैं, पूरे खेत में करते हैं, अच्छे से करते हैं पूरी फसलों पर। ऐसे थोड़ी यहाँ पर छोड़ दिया, यहाँ पर स्प्रे कर दिया, नहीं, पूरे खेत में करते हैं। तो पूरे में ये देखिए पूरी बातें आ गई, बोलने, चलने, पढ़ने, लिखने। तो इसको इस प्रकार से ध्यान में रखें। डिस्प्रेक्सिया, मेमोरी में आपको बैठाना है इन चीज़ों को। ये उदाहरण थोड़े से क्या है, अ, सरल करते हैं इसको सीखने को। डिसकैलकुलिया, ये तो कैलकुलेशन से संबंधित है साथियों, कैलकुलेशन से संबंधित। कैलकुलेशन का मतलब क्या होता है, गणना। और यहाँ पर देखिए गणितीय गणनाओं संबंधी समस्या, गणना करते हैं जैसे दो प्लस दो बराबर क्या होता है, चार, लेकिन यहाँ विद्यार्थी क्या बोलता है, आठ। यानी इस प्रकार की समस्या उस पर्टिकुलर विद्यार्थी में देखने को मिलती है, कैलकुलेशन से संबंधित है। तो यहाँ से देखिए इस शब्द को कैलकुलेशन से आप रिलेटेड करेंगे, और कैलकुलेशन का मतलब गणनाएं, गणितीय गणनाओं संबंधी समस्या, ये याद हो जाएगा आसानी से। इसके बाद में है साथियों आपका अवधान संबंधी समस्या, attention deficit hyper activity disorder, ये इसका पूरा नाम है, कई बार ये भी पूछ लिया जाता है। A D S D, A, A से साथियों अवधान, ए से अवधान, बस इतना ध्यान में रखें। इसमें डिसऑर्डर है, डिसऑर्डर का मतलब कोई समस्या। A D S D, A D S D, A जो पहला ही शब्द है इसका इससे मिलान कर लें, अवधान। भाषा संबंधी विकृति, भाषा विचार व्यक्त न कर पाना, भाषा संप्रेषण नहीं कर पाना, यानी जब किसी के सामने किसी से बातचीत की जाती है तो अच्छे से नहीं कर पाता है, भाषा संबंधी उसमें विकृति देखने को मिलती है, इसी को बोलते हैं फेसिया या भाषाघात। जब वह साथियों समझें, देखिए इसको याद कैसे रखेंगे इसको, जब भी आप किसी से बातचीत करते हैं और सही प्रकार से आप बात नहीं कर पाते हैं तो आपका क्या उड़ जाता है, फेस, फेसिया, फेस क्या है आपका उड़ जाता है। कई बार कहते हैं कि चेहरा इसका उड़ा उड़ा लग रहा है, वो क्यों? क्योंकि आप भाषा संप्रेषण सही प्रकार से नहीं कर पाते हैं, भाषा संबंधी विकृति आप में देखने को मिलती है। ये नाम भी ध्यान में रखें, भाषाघात। धीरे धीरे ऐसे ही याद हो जाएंगे सारे, एक दो बार वीडियो को देख लीजिएगा और अपनी कॉपी में लिखें इनको। डिस्फेजिया, जन्म से न होकर बाद में किसी चोट से मानसिक विकृति के कारण विचार व्यक्त न कर पाना, ये शब्द सभी आपके लिए नए हैं, इसलिए थोड़ी प्रॉब्लम इनमें जरूर आएगी। साथियों कोई बच्चा है, जन्म से बेचारा बिल्कुल ठीक था, लेकिन बाद में किसी चोट के कारण उसमें मानसिक विकृति आ जाती है, यानी पागलपन जिसको कहते हैं। तो उसके कारण विचार वह व्यक्त नहीं कर पाता है, उसको कहते हैं डिस्फेजिया। फेज हो गई ना, ये देखो, ये शुरुआती दौर और ये उसके बाद बाद का दौर, डिस्फेजिया। इसके बाद में है प्रोजेरिया, कम आयु में वृद्धावस्था के लक्षण, यानी व्यक्ति बूढ़ा सा इसमें दिखाई देता है। बहुत से विद्यार्थियों को आपने देखा होगा एकदम दुबले पतले और ऐसे लगते हैं जैसे वृद्धावस्था की तरफ चले गए, हालांकि उनकी उम्र नहीं हुई है, कम आयु है, फिर भी बूढ़े से नजर आपको आते हैं, उसको कहते हैं प्रोजेरिया। एक है डिसमोर्फिया, स्वयं के बारे में भ्रमित रहना, यानी शारीरिक रूप के बारे में। अब देखिए साथियों, यहाँ पर है मोरफिया। मोरफिया से निकालेंगे आप मोर को। मोर में क्या होते हैं, बहुत सारे रंग होते हैं अलग अलग प्रकार के, और उनसे आप क्या रहते हैं, भ्रमित, कि ये देखो ये कौन सा रंग है, ये कौन सा रंग है, यानी बहुत सारे अलग अलग प्रकार के रंग उसमें दिखाई देते हैं मोर के मोर में, और उनसे आप क्या होते हैं, भ्रमित। स्वयं के बारे में, शारीरिक रूप के बारे में, शरीर किसका, मोर का, और उसमें बहुत सारे रंग, उनसे आप क्या होते हैं, भ्रमित। तो इस प्रकार से इसको जोड़ेंगे इसके साथ में, सिर्फ समझने के लिए है। एक है डिस्टीमिया। डिस्टीमिया देखिए, मानसिक तनाव संबंधी विकार, अभी तक ये पूछे बहुत ही कम गए हैं, लेकिन ऊपर वाले ये फेसिया है, डिस्फेजिया है, प्रोजेरिया है, डिस्मोर्फिया है, ये बहुत बार आ चुके हैं साथियों, एक तो पक्का ही आएगा एग्जाम में। तनाव की गंभीर अवस्था, मानसिक तनाव संबंधी विकार, तो ये क्या है आपका डिस्टीमिया। डिस्टीमिया, तो इससे आप डिजीज भी याद रख सकते हैं, डिजीज। और जब भी कोई आपकी बीमारी होगी आपके, तो मानसिक तनाव आएगा, तनाव की गंभीर अवस्था आप में देखने को मिलेगी कि पेट दर्द हो रहा है, सर दर्द हो रहा है, ये यहाँ से दुख रहा है, डिस्टीमिया डिजीज। एक्रोफोबिया, ऊंचाई से डर लगना, ऊंचाई से डर लगना। एक्रो से आप यहाँ से शब्द निकालेंगे अकेला, एक्रो अकेला। अकेला व्यक्ति जब भी ऊंचाइयों पर जाता है, किसी पहाड़ पर जाता है, तो उसको क्या लगता है, डर लगता है, ऊंचाइयों से डर। एकरो, एकलो, एकलो, राजस्थानी में बोलते हैं एकलो, वैसे एक्रोफोबिया है। व्यक्ति का सामान्य व्यवहार लेकिन समाज या समूह में जाने पर शर्मीला व्यवहार, सामाजिकता का अभाव, यही क्या है आपका ऑटिज्म है। ऑटिज्म सामान्य व्यवहार लेकिन साथियों समाज या समूह में जाने पर शर्मीला व्यवहार, यानी अकेला ही रहना चाहता है, साथियों के साथ में समूह में जाने में उसको क्या आती है, शर्म आती है। सामाजिकता का जिसमें अभाव हो, घर से कभी बाहर नहीं निकला हो, समाज के साथ में जुड़ा नहीं हो, वह क्या है, ऑटिज्म।
और एक है आपकी श्रवण संबंधी विकार, बोल सुनने में समस्या, ऑडिटरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर इसको कहते हैं, ऑडिटिंग ऑडिटरी प्रोसेसिंग डिसऑर्डर, श्रवण संबंधी विकार, सुनने से संबंधित। एक और है झूठ बोलने या अतिशयोक्ति की आदत है, मिथोमेनिया कहते हैं इसको, मिथोमेनिया। झूठ बोलता है, अतिशयोक्ति की, यानी बढ़ा चढ़ाकर अपनी बातों को किसी के सामने प्रेजेंट करना, अतिशयोक्ति की आदत, ये कहलाती है आपकी मिथोमेनिया। अब आगे देखिए साथियों, आगे दे रखा है चिंता के कारण दौरे पड़ना तथा पक्षाघात हो जाना, हिस्टीरिया कहलाता है आपका। चिंता होती है बहुत ज़्यादा कई बार तो व्यक्ति बेहोश हो जाता है, दौरे पड़ना, शरीर में कंपन वगैरह, तो इसको कहते हैं हिस्टीरिया। हिस्टीरिया से देखिए, जब भी कोई हिस्ट्री सीटर आपके सामने आता है तो आपको क्या पढ़ते हैं, दौरे पड़ते हैं, उसको देख करके आप डर जाते हैं, हिस्ट्री सीटर, हिस्टीरिया। भोजन ग्रहण प्रवृत्ति संबंधी समस्या, यह आपकी है बुलीमिया। छात्रों, राजस्थान में जो छोटा बच्चा होता है उसको बोलते हैं अपन बुलिया, आ रे बुलिया, आ रे बुला, ऐसे बुलाते हैं ना उसको, बुलिया या बुल्ला, खाना खा ले बुला, खाना खा ले बुलिया, इस प्रकार से। तो इससे ध्यान में रखें भोजन ग्रहण प्रवृत्ति संबंधी समस्या। बार बार कहते हैं आप उसको बुलाते हैं लेकिन फिर भी वह भोजन ग्रहण नहीं करना चाहता, तो इस प्रकार की समस्याएं देखने को मिलती हैं। इस विकार में व्यक्ति जरूरत से ज़्यादा आहार ग्रहण करते हैं, अर्थात भूख नहीं होने पर भी खाते हैं। ऐसे व्यक्ति अपनी आदतों को नियंत्रित नहीं कर पाते हैं। भिंगी आहार विकार, जरूरत से ज़्यादा खाते हैं, भूख नहीं होने पर भी खाते हैं। जैसे ही उनके सामने कोई वस्तु दिखी खाने की तो उसको टूट पड़ते हैं उस पर, इसको कहते हैं भिंगी आहार विकार। यह एक ऐसा आहार ग्रहण संबंधी विकार है जिसमें व्यक्ति स्वयं को भूखा रखकर दुबला बनने पर कठिन प्रयास करता है। किशोरों को अपने भोजन से कुछ खाद्य पदार्थों को निकालते अथवा केवल दुर्बल बनाने वाले खाद्य पदार्थों का ही सेवन करते देखा जाना बहुत ही सामान्य घटना है और इसको कहते हैं एनोरेक्सिया नर्वसा। जब भी कोई व्यक्ति मोटा हो जाता है, आजकल डाइटिंग वाला चल रहा है कि डाइट पर हूँ मैं, बहुत से साथियों से आपने सुना होगा कि डाइटिंग पर चल रहे हैं अभी, तो वो क्या है, एनोरेक्सिया नर्वोसा बोलते हैं उसको। एनसीईआरटी से उठाया हुआ देखिए, दुबला इसमें बनने का प्रयास किया जाता है, कठिन प्रयास। चार चपातियों की भूख भूख है और खाता कितनी है, एक ही, कि कैसे भी करके मैं पतला बन जाऊं। तो ये थे साथियों अधिगम संबंधी कठिनाइयां, विकार, इनको आपको याद करना ही होगा साथियों। नहीं समझ में आए तो पुनः प्रयास किया जाएगा और अच्छे उदाहरणों के साथ में। कमेंट अवश्य ही कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं एक नए वीडियो, नए टॉपिक और नई जानकारी के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद।